हे गाइस, अगर आप भी चाहते हो कि आपकी भी स्किन ऐसी ही ग्लो करे तो आप ये थ्री स्टेप skin care ज़रूर फॉलो कीजिएगा। बहुत अच्छे skin care product हैं। तो वीडियो में सब कुछ मैं डिटेल्स में बताने वाली हूँ, इसको यूज़ कैसे करना है, इनके क्या क्या फ़ायदे हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। तो मेरे पास यहाँ पे रिसीव हुए हैं ALOE & ME के skin care product, जो कि जो कि फर्स्ट हमारा है brightening gel face wash, जो कि बहुत ही अच्छा Face wash है। सेकंड हमारा रेडियंस ग्लो बटर, जो कि Moisturizer है। थर्ड हमारा यहाँ पे Overnight brightening gel. तो इसका पूरा फुल रिव्यू देने वाली हूँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे Face wash से। तो ये ALOE & ME का brightening gel face wash है, जो कि आपको इंस्टेंट ग्लो दे देता है और जितने भी पिगमेंटेशन है आपकी स्किन पे उनको बहुत अच्छे से हटाता है। और ये ऑल स्किन टाइप है, सभी स्किन टाइप वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। जिनकी स्किन नॉर्मल है, कॉम्बिनेशन, एक्ने प्रोन वाली स्किन भी इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट है, ये इंस्टेंट ग्लो दे देता है। आप देख और इस Face wash से फेस को क्लीन करने के बाद बिल्कुल भी ड्राइनेस फील नहीं होती है। और ये ऑल स्किन टाइप्स है, तो आप ये winter season and summer season दोनों में यूज़ कर सकते हैं। किसी भी टाइप की आपकी स्किन है, एक्ने प्रोन है, पिंपल्स हैं, झाइयाँ हैं या फिर दाग धब्बे हैं किसी तरह के, तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। और इसके अंदर पैराबेंस नहीं है, सल्फेट नहीं है, तो केमिकल फ्री है, डर्मेटोलॉजिस्ट द्वारा टेस्टेड है, तो आप इसको बेफिक्र होकर यूज़ कर सकते हो। इन सभी skin care product का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वहाँ से आप इजीली बाय कर सकते हो। तो आप देख पा रहे हो कि मेरी स्किन कितना ज़्यादा ग्लो कर रही है, बिल्कुल सॉफ्टनेस फील हो रहा है, बिल्कुल भी ड्राई नहीं लग रहा है मेरा फेस। तो अगर आपके फेस पे पिगमेंटेशन है, जो झाइयाँ हो जाती हैं, तो इससे धीरे धीरे वो झाइयाँ भी दूर हो जाएंगी। तो एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिए, ये Face wash बहुत अच्छा है। सेकेंड हमारा यहाँ पे है ALOE & ME का रेडियंस ग्लो बटर, जो कि एक Moisturizer है। Face wash के बाद आप इस Moisturizer को यूज़ करोगे, डेली दो बार यूज़ करना है। और इसके यूजेस से आपके जो एजिंग के साइंस है वो मतलब जैसे फाइन लाइन रिंकल्स आ जाते हैं, डार्क स्पॉट हो जाते हैं, आपके फेस में ग्लो नहीं है, तो ये बहुत अमेजिंग ग्लो भी लेके आता है। और जितने भी फाइन लाइन रिंकल्स आ गए हैं, मतलब एजिंग के जो साइंस दिखने लग जाते हैं, झुर्रियाँ आने लग जाती हैं, पिगमेंटेशन हो जाती है, इन सभी के ऊपर बहुत ही अच्छा काम करता है। और इसको लगाने के बाद बिल्कुल भी चिपचिपापन नहीं लगता, जैसे कि और भी Moisturizer होते हैं ना, हम उनको यूज़ करते हैं तो हमारी जो स्किन है ऑयली ऑयली सी दिखने लग जाती है, बट इसके साथ ऐसा कुछ नहीं है। इसको लगाओगे तो स्किन में बहुत अच्छे से ऑब्जॉर्ब हो जाता है और ऐसा नहीं लगता कि हमने Moisturizer लगा लगाया है। और बहुत अच्छे से हमारे स्किन को मॉइस्चराइज भी करता है, एक ग्लो भी लेके आता है और जितने भी फाइन लाइन रिंकल्स हैं उन पे बहुत अच्छे से काम करता है। तो मैं यही कहूँगी कि ये बहुत ही अच्छा Moisturizer है, सभी को यूज़ करना चाहिए। और इसको यूज़ करने के बाद आप देख पा रहे हो मेरी स्किन में कितना अच्छा ग्लो आ रहा है और बिल्कुल भी ऑयली ऑयली नहीं लग रहा मेरा फेस, बिल्कुल फ्रेश नज़र आ रहा है। तो आप तो ये Moisturizer पर्सनली मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। अगर आप भी ट्राई करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा।
थर्ड हमारा यहाँ पे ALOE & ME का ओवरनाइट brightening gel, जो कि एक नाइट क्रीम आप बोल सकते हो, नाइट क्रीम की तरह है, मतलब जेल फॉर्म में है ये। और आपको इसको डेली नाइट में यूज़ करना है। और इसको यूज़ करने से पहले अपने फेस को बहुत अच्छे से Face wash से क्लीन करना है। ALOE & ME के Face wash से बहुत अच्छे से फेस को क्लीन करना है। उसके बाद जाके आपको ये overnight gel, brightening gel use करना है। और ये ऑल स्किन टाइप्स है, तो सभी स्किन टाइप्स वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको यूज़ करने के बाद बिल्कुल भी, जैसे मैंने बोला ना, चिपचिपापन बिल्कुल भी नहीं लगता। तो इसको अप्लाई करने के बाद हमारे स्किन में बहुत अच्छे से ये ऑब्जॉर्ब हो जाता है, तो ग्रीसनेस बिल्कुल भी नहीं लगता। सबसे अच्छी बात है, कोई भी हम क्रीम वगैरह यूज़ कर लेते हैं नाइट में तो बिल्कुल भी ग्रीसनेस ही लगती है, मतलब बहुत ही अजीब सा लगता है। लेकिन इसको लगाने के बाद आप बिल्कुल कंफर्टेबल रहोगे और बहुत अच्छे से काम करता है, आपके स्किन में ग्लो लाता है, फाइन लाइन रिंकल्स को दूर करता है। अगर आपकी स्किन में किसी तरह के दाग धब्बे हैं, पिंपल्स के निशान, एक्ने के निशान हैं, उनको बहुत ही अच्छे से हटाता है और ग्लो तो बहुत अमेजिंग लेके आएगा। धीरे धीरे आप देखोगे आपकी स्किन में चमक आने लग जाएगी, आपकी स्किन बिल्कुल सॉफ्ट होने लग जाएगी। तो आप ये थ्री स्टेप skin care ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और इन सभी प्रोडक्ट का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किए गए हैं, अगर आपको कुछ भी पसंद आता है तो आप वहां से जाके बाय कर सकते हो। और ALOE & ME का इंस्टाग्राम पेज भी है, तो अगर आपकी स्किन में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप उनसे जाके बात करो, डायरेक्ट मैसेज करो, वो आपको रिप्लाई देंगे और अच्छा एक skin care product ज़रूर आपको रेकमेंड करेंगे। तो ये रहा आज का वीडियो। I hope आप लोग आप लोग को पसंद आया होगा गाइस। पसंद आएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।